लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला, कितना अलग है ये चुनाव पिछले चुनावों से?
चुनाव एक ही है कि नरेंद्र मोदी जी को देश और प्रदेश की जनता प्रधानमंत्री बनाना चाहती है। और देश की जनता में, प्रदेश की जनता में, कोटा बूंदी संसदीय क्षेत्र की जनता में सब में उत्साह है कि नरेंद्र मोदी जी तीसरे कार्यकाल में जो उनकी ऐतिहासिक उपलब्धि है, जिस तरीके से देश उन्होंने आगे बढ़ाया, ताकतवर बढ़ाया, इंफ्रास्ट्रक्चर में, सर्विस सेक्टर में, उससे लोगों के विश्वास भरोसा बढ़ा है। मैंने इस चुनाव में देखा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के प्रति लोगों का विश्वास भरोसा अति बढ़ा है, इसलिए मोदी जी को मतदान करने के लोग बड़ी संख्या में सुबह से निकल चुके हैं।
ये देखा जा रहा है कि पहले फेज में वोटिंग कम हो रही थी, इस बार तो लाइनें लगी हुई है हर जगह।
लोगों को पहले फेज में वोटिंग कम हुई, उसका आभास हुआ और अब मैं देख रहा हूं कि जो मेरे पास सूचना है, सभी जगह चुनाव में मतदान के प्रति उत्साह है, लोग बड़े उत्साह के साथ मतदान कर रहे हैं।
एक बात जो देखा गया कि बांसवाड़ा हो या फिर टोंक सवाई माधोपुर हो, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक नैरेटिव चेंज करने की कोशिश की मंगलसूत्र को लेकर, ये एक बड़ा मसला रहा।
देखिए, चुनाव में उन्होंने जो बात बताई वो वो बातें बताई 2011-12 में वो विधेयकों की चर्चा करते थे, उनकी योजनाओं के बारे में बताई किस तरीके से कांग्रेस विभाजन के आधार पर राजनीति करती थी और तुष्टिकरण के आधार पर राजनीति करती थी, और इसीलिए उन्होंने सारे विषय जनता के सामने रखने जरूरी थे जो आवश्यक रूप से जनता के सामने। ये सब तथ्यात्मक और सत्य बात थी जो प्रधानमंत्री ने जनता के सामने रखी।
आप निकलते हैं तो लोगों को क्या आ, आ, लोग क्या कहते हैं?
मैं निकलता हूं तो जनता में उत्साह है नरेंद्र मोदी को प्रति प्रधानमंत्री बनाने का, और विश्वास भी नहीं भरोसा भी है। लोगों के विश्वास भरोसे को मैंने राजनीति जीवन में बहुत देखा है, लेकिन जितना विश्वास भरोसा नरेंद्र मोदी जी प्रति है, ये विश्वास भरोसा उनकी कड़ी मेहनत, परिश्रम और उनके कार्यों के कारण है।
यहाँ पर देखा गया कि चुनाव में जो है एक बहुत अलग अलग तरह के जो मुद्दे हैं वो सामने आए, तो आपको क्या लगता है मोदी फैक्टर अभी भी राजस्थान में काम कर रहा है या स्थानीय फैक्टर है?
देखिए, उन्होंने नेगेटिव चलाने का प्रयास किया इस फैक्टर कि चुनाव देश के चुनाव है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के चुनाव हैं, और वो जानते थे कि नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता के सामने किसी नेता की लोकप्रियता नहीं है, इसलिए वो ऐसे मुद्दों को लोगों को बताने की कोशिश करी जिन मुद्दों का इस चुनाव से कोई संबंध नहीं है। वो अपने मुद्दे रखे, लेकिन वो उन मुद्दों को, पंचायत के मुद्दे, नगर पालिकाओं के मुद्दों को, उन मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि चुनाव तो देश में नरेंद्र मोदी बना के उस चुनाव पर राष्ट्रीय स्तर के मुद्दों पर चुनाव पर चर्चा नहीं करना चाहते।
एक देखा गया कि कांग्रेस इस पूरे चुनाव को जाति पर लेकर जाना चाह रही थी और बीजेपी धर्म को लेकर, तो आपको क्या लगता है कि ये दो खेमों में बटी हुई नजर आई?
भाजपा कभी धर्म के आधार पर राजनीति नहीं करती, लेकिन कांग्रेस जाति के आधार पर ही राजनीति कर रही है और विभाजन के आधार पर तुष्टिकरण में दो उन्होंने विषय पकड़े हैं, जाति और तुष्टिकरण। ये विषय उन्होंने पकड़े हैं और इसको उस दिशा की ओर चुनाव को ले जाने चले जो लोकतंत्र के लिए उचित नहीं है।
लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जो बता रहे थे कि यहाँ पर जिस तरह का चुनाव हो रहा है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुद्दे पर यह चुनाव हो रहा है और लोग जो हैं वो देश का चुनाव मानकर यहाँ पर वोट डालने के लिए निकल रहे हैं। कैमरा मनीष के साथ शरद कुमार, कोटा, आज तक।